एक्सरसाइज 1.2 का क्वेश्चन नंबर 8 देखते हैं। एट्थ क्वेश्चन में दिया हुआ है, a student multiplied 7236 by 65 instead of multiplying by 56। एक स्टूडेंट है, उसने गलती से इस नंबर को 65 से मल्टीप्लाई कर दिया, जबकि उसको 56 से मल्टीप्लाई करना था। By how much was his answer greater than the correct answer? तो अब आप ये बताओ कि इसको मल्टीप्लाई करने पर जो आंसर आया है वो एक्चुअल आंसर से कितना बड़ा है। एक्चुअल आंसर क्या होगा? एक्चुअल आंसर वो होगा जो इसको इससे मल्टीप्लाई करने पर आएगा, क्योंकि उसने गलती से 65 से मल्टीप्लाई, मल्टीप्लाई कर दिया है, उसको मल्टीप्लाई करना था 56 से। ठीक है, तो इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के दो तरीके हैं, लेकिन जो दूसरा तरीका है वो बहुत ही आसान है। आपको यहाँ पर क्वेश्चन में हिंट दिया हुआ है, do you need to do both the multiplication? क्या आपको दो बार मल्टीप्लीकेशन करना है, करने की जरूरत है क्या इसको क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए? तो देखो, आप चाहो तो दो बार मल्टीप्लीकेशन करके भी ला सकते हो या दो बार बिना मल्टीप्लीकेशन किए भी आंसर ला सकते हो। दोनों ही मेथड सही है, आप दो कोई सा भी मेथड फॉलो कर सकते हो। तो पहला जो मेथड है वो क्या होगा? देखो, स्टूडेंट ने इस नंबर को इससे मल्टीप्लाई किया है, तो 7236 इंटू 65, आप इसको मल्टीप्लाई करोगे तो यहां पर आपका एक आंसर आ जाएगा। फिर उसके बाद ये जो 7236 है इसको एक्चुअली 56 से मल्टीप्लाई करना था, तो 7236 इंटू 56, ठीक है, तो ये जो, अ, आंसर आएगा इसका वो आंसर गलत होगा। क्यों गलत होगा? क्योंकि 65 से तो उसको मल्टीप्लाई करना ही नहीं था, उसने गलती से किया था, तो ये जो आंसर होगा ये रॉन्ग आंसर है। ठीक है, ये आपको लिखने की जरूरत नहीं है कि रॉन्ग आंसर है, मैं आपको समझाने के लिए बता रहा हूं। जो सही आंसर है वो कौन सा होगा? यहां पर जो आएगा वो सही आंसर होगा, क्योंकि 56 से इसको मल्टीप्लाई करना था तो ये राइट आंसर होगा। ठीक, अब इन दोनों का मल्टीप्लीकेशन निकालने के बाद जो भी नंबर यहां पर आपको मिलेगा, ठीक है, और यहां पर जो नंबर आपको मिलेगा, मैं क्रॉस इसलिए लगा रहा हूं क्योंकि मैं मल्टीप्लाई नहीं कर रहा हूं, ठीक है, इन दोनों में से आपको इसको सब्ट्रैक्ट कर देना है। सब्ट्रैक्ट करने के बाद आपके पास एक फाइनल आंसर आएगा, वही इसका एक्चुअल आंसर है। तो आपको ये पता चल जाएगा कि ये जो नंबर है इससे कितना बड़ा है। ठीक है, ये नंबर ऑब्वियसली बड़ा होगा क्योंकि यहाँ 65 से मल्टीप्लाई हो रहा है और यहाँ फिफ्टी, 56 से मल्टीप्लाई हो रहा है। तो ये एक तरीका है आंसर फाइंड आउट करने का। अब जो दूसरा मेथड है वो मैं आपको बता रहा हूं, वो भी बहुत आसान है, आपके लिए थोड़ा सा नया होगा लेकिन बहुत आसान है। आप ध्यान से देखो। देखो क्वेश्चन में आपको बोला है इन दोनों के मल्टीप्लीकेशन का डिफरेंस निकालना है, ठीक है। तो मैं यहाँ कैसे निकालूंगा, देखो मैं इसके नंबर का मल्टीप्लीकेशन लूंगा 7236 इंटू 65, ठीक है। ये नंबर उसने गलती से, अ, मल्टीप्लाई कर दिया, इसमें से सब्ट्रैक्ट करूंगा इस वाले नंबर को। अब उसको एक्चुअली किस, अ, किससे सब्ट्रैक्ट, अ, किससे मल्टीप्लाई करना था, 56 से। तो 7236 इंटू 56, ठीक है, समझ में आ गया। 65 से उसने मल्टीप्लाई किया जबकि 56 से मल्टीप्लाई करना था। अब ये मेथड आपके लिए थोड़ा सा नया है, ध्यान से देखो, बहुत ही सिंपल है। यहां पर <clears throat> मैं इसको ब्रैकेट में लिखा था, ब्रैकेट हटा देता हूं। आप देखो बीच में माइनस का साइन है, ये मल्टीप्लीकेशन हो रहा है, ये भी मल्टीप्लीकेशन हो रहा है। यहां भी 7236 है, यहां भी 7236 है। तो मैं इसको कॉमन ले लूंगा क्योंकि ये चीज दोनों में आ रहा है, तो मैं इसको बाहर ले लेता हूं। ये होगा 7236, बाहर ले रहा हूं, किससे बाहर ले रहा हूं, ब्रैकेट के बाहर। अब यहां पर क्या बचेगा, देखो यहां से 7236 ब्रैकेट के बाहर चले गया, यहां बच गया 65। यहां से भी 7236 बाहर चले गया, यहां माइनस का साइन है, क्या बचा है यहां 56। तो अब ये जो ब्रैकेट है, ब्रैकेट के बाहर यहां मल्टीप्लीकेशन हो रहा है, ठीक है। ब्रैकेट के पहले जो भी नंबर दिया होता है उसके साथ ब्रैकेट वाले नंबर का मल्टीप्लीकेशन होता है। तो ये है 7236 इंटू 65 में से 56 आप सब्ट्रैक्ट कर सकते हो। 65 माइनस 56 होता है 9। अब यहां पर मल्टीप्लीकेशन आपके लिए बहुत सिंपल है, यहां पर दो दो डिजिट से मल्टीप्लाई करना था, यहां सिर्फ एक ही डिजिट से मल्टीप्लाई करना है, इसीलिए ये चीज सिंपल है। तो इसको मल्टीप्लाई करते हैं। 7236 को अगर 9 से मल्टीप्लाई किया जाए, नाइन सिक्स हो गया 54, नाइन थ्री ज़ा 27, 27 प्लस 5 हो गया 32, नाइन टू ज़ा 18, 18 प्लस 3 हो गया 21, नाइन सेवन ज़ा 63, 63 प्लस 2 हो गया 65। तो यहां आंसर आया 65,124। तो जब जो, अ, गलती उसने की है, 65 से उसने मल्टीप्लाई किया, 56 से करना था, तो इन दोनों के बीच का जो डिफरेंस है वो फाइंड आउट करना था। क्यों करना था? क्योंकि ये नंबर इससे कितना बड़ा है ये पता करना था। तो ये जो नंबर है इस नंबर से, मतलब यहाँ जो आंसर आएगा ये आंसर इस आंसर से 65,124 बड़ा है। आप चाहो तो इसको वर्डिंग्स में भी लिख सकते हो। यहाँ क्वेश्चन पूछा है by how much was his answer greater than correct answer. तो करेक्ट आंसर तो ये वाला होता, ठीक है, और ये रॉन्ग आंसर होता। तो इससे ये कितना बड़ा है, his answer was इतना बड़ा था, 65,124 ग्रेटर देन करेक्ट आंसर। ठीक है, जो करेक्ट आंसर उसका होना चाहिए था उससे इतना बड़ा था इसका आंसर। ठीक है, तो इन दोनों मेथड में से कोई भी मेथड फॉलो, फॉलो कर सकते हो, ये दोनों अलग-अलग मेथड है, आपको दोनों मेथड नहीं करना है। मैं आपके समझा, समझने के लिए बता रहा था कि किस तरीके से किया जाता है। ये फर्स्ट मेथड है, ये सेकंड मेथड है। फर्स्ट मेथड आपको थोड़ा सा लम-, लंबा लगेगा क्योंकि यहाँ पर दो दो डिजिट से आपको मल्टीप्लाई करना है फिर सब्ट्रैक्ट करना है। सेकंड से बहुत सिंपल है, आपको यहाँ से कॉमन ले लेना है, आपके लिए थोड़ा सा नया है लेकिन सीखने के लिए नया चीज मिलेगा। कॉमन लेके आप 9 से मल्टीप्लाई करो, आपका आंसर आ जाएगा। इन दोनों ही मेथड में यही आंसर आपको मिलेगा। ठीक है, दोनों ही मेथड सही है, कोई भी मेथड आप फॉलो कर सकते हो। तो ये हो गया एक्सरसाइज 1.2 का एट्थ क्वेश्चन। नेक्स्ट वीडियो में अपन इसका अगला क्वेश्चन देखेंगे। नेक्स्ट वीडियो का लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा।